हेलो एवरीवन, आप लोग कैसे हो? तो welcome my blog channel. और एक जगह में हम लोग घूमने के लिए जा रहे हैं, वो है कोथापट्टनम बीच। और कोथापट्टनम बीच है ओंगल में, जो ओंगल है आंध्र प्रदेश में। तो वहाँ का बीच जो है बहुत खूबसूरत है। ये ओंगल स्टेशन है। तो इधर से हम लोग जाएंगे बीच के। मेरे video कंटिन्यू देखते रहिए, तो मैं सारे डिटेल्स इंफॉर्मेशन ये video में दे दूंगी। तो हम लोग ट्रेन से मॉर्निंग में उतरने के बाद हम लोग ब्रेकफास्ट किया इस रेस्टोरेंट में। तो उसके बाद हम लोग ऑटो लेकर चले गए बीच में। तो बीच में जाने के पहले सुंदर सुंदर जगह हम लोग ने देखे, एक्सप्लोर किया। बहुत सुंदर सीनरी था और एक गांव था, गांव में ये बीच है। तो आप लोग जो व्हाइट व्हाइट ढीप देख रहे हो उसके बारे में मैं बताऊंगी बाद में। पहले देख लीजिए, ये बीच के सामने एक रिचुअल हो रहा था उन लोग का, जो क्या था हम लोग को बहुत क्यूरिसिटी लगा के जानने के लिए, तो हम लोग गए, सुन के आए कि उधर रिचुअल ऐसा हो रहा था कि जो पशु वो लोग पालते हैं उसको बलि चढ़ाया जाता है। तो वो रिचुअल कंटिन्यू चल रहा था एक डेढ़ घंटा। तो हम मैंने थोड़ा video ले लिया। उसके बाद हम लोग चले गए नहाने के लिए। तो नहाने के लिए तो ये दोनों रेडी है, मैं भी रेडी हो गई और थोड़ा video लेने लगी। ये है हम लोग का रूम। रूम के बारे में ज़रूर बताएंगे। ये रूम ठीक ठाक है, चलो उसके बारे में भी बताएंगे। तो ये है रिसोर्ट जो है नाम Oyo Brundhavanam Beach Resort. तो ये पूरा रिसोर्ट मैं दिखा रही हूँ। तो हम लोग रिसोर्ट पहुँचते ही हम लोग ने थोड़ा फ्रेश होके लंच कर लेने के बाद हम लोग नहाने के लिए गए चार बजे, क्योंकि अभी बहुत गर्मी टाइम है, बाहर बहुत धूप है, जल जाने का डर है, इसलिए हम लोग ने चार बजे नहाना शुरू किया। तो आप लोग देख लो ये रिसोर्ट रिसोर्ट एकदम काफ़ी अच्छा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इधर रेस्टोरेंट भी सामने है, ये है रेस्टोरेंट। और रेस्टोरेंट से आप सारे जो जो खा चाहते हो, खाना चाहते हो वो आप ऑर्डर कर सकते हो। सब वैरायटीज मिल जाते हैं, सी फूड से शुरू करके चिकन विकन सब कुछ, भेज सब कुछ मिल जाता है। तो बीच के सामने आप देख सकते हो, बीच के साइड में थोड़ा क्लीन नहीं था, थोड़ा क्या ज़्यादा ही क्लीन नहीं था, लेकिन बीच जहाँ से शुरू होते हैं वहाँ पर पूरा क्लीन रहते हैं।
तो इसलिए कोई प्रॉब्लम नहीं था नहाने के टाइम पे। लेकिन जब आप नहाने के टाइम पे वो देख रहे हो हम लोग का रिसोर्ट, वो रिसोर्ट में जब आप पहुंचते हो तब थोड़ा क्लीन नहीं मिलता है, तो आपको जाने में थोड़ा प्रॉब्लम होते हैं। लेकिन बाकी बीच बहुत क्लीन है, नो इशू, और पानी भी बहुत साफ है। हम लोग कैसे गए, तो हम लोग गए सिम्हापुरी ट्रेन में।
रात।
11 बजे ट्रेन सिकंदराबाद से निकलते हैं और ओंगोल पहुंचते हैं सेवन ओ क्लॉक। तो वहाँ से हम लोग एक ऑटो पकड़ के हम लोग चले गए बीच के साइड में। तो जो ट्रेन था वो ट्रेन भी नाइट को सोने के लिए था, स्लीपर ट्रेन था। हम लोग ने एसी बुक किया था, तो नो इशू।
अभी मैं रिसोर्ट के बारे में बोल।
ओयो वृंदावन रिसोर्ट मैंने क्यों बोले, क्योंकि ये वृंदावन रिसोर्ट का जो फ़ोन नंबर है वो गूगल में मुझे नहीं मिला, इसलिए मैंने ओयो में जाके कस्टमर केयर से बुक किया, इसलिए मुझे थोड़ा प्राइस कम मिला। अगर आप लोग डायरेक्टली उधर जाके बुक करते हो तो प्राइस बहुत हाई रहता है, तो इसलिए थोड़ा प्रॉब्लम है। अगर आप ओयो से बुक करते हो तो ओयो का तो थोड़ा कंफ्यूजन है, लेकिन ठीक ठाक बुक हो जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हम लोग ने थ्री रूम बुक किया था। सकते हो ये बीच के साइड में जो लोग मॉर्निंग में मैंने दिखाया था ना कि पूजा कर रहे थे, मतलब रिचुअल हो रहा था, उसका कचरा सब पानी में डाला था, वही वही चले आ गए थे बीच के सामने, इसलिए थोड़ा गंदा महसूस हुआ। लेकिन उसके बाद थोड़ा हम लोग चल के गए साइड में, तो दूसरा जगह में जा गए तो उधर क्लीन मुझे मिल गया था। तो शाम और उसके साथ ये जो हम लोग का ट्रिप था ना, बहुत कम कॉस्ट में हुआ, बहुत कम, मतलब ऐसा कॉस्ट में हम लोग ने इतना अच्छा ट्रिप कभी भी नहीं किया। तो इसके लिए आप लोग भी जा सकते हो, ऐसे करके आप लोग बुक करके एक दिन के लिए या डेढ़ दिन के लिए। <laughs> बहुत अच्छा मस्ती कर रहे थे ये लोग, तो मैं थोड़ा वीडियो ले लिया और पूछ लिया कि कैसा लग रहा है अंदर, कैसा लग रहा है, ठंडा या गर्मी, तो बोल रहे थे ठंडा लग रहा है, तो बहुत अच्छा लगा, इसलिए मैंने वीडियो ले लिया। तो जो मैं बोल रही थी कि होटल के बारे में, तो आप लोग ओयो से बुक कीजिए होटल ऐप्स में जाके या कस्टमर केयर में फ़ोन करके, तो आपको ठीक ठाक प्राइस में मिल जाता है। जैसे हम लोग को थाउजेंड के ऊपर मिला, फिफ्टीन हंड्रेड करके हम लोग को एक रूम मिला। तो उधर जाके जब पूछा तो ढाई हज़ार भी है ऐसे। तो हम लोग नहाने के टाइम पे बहुत मस्ती किया, बहुत एंजॉय किया। तो हम लोग का ज़्यादा दिन का ट्रिप नहीं था, हम लोग सैटरडे गए सैटरडे नाइट रह के संडे रह के हम लोग फिर से वापस आ गए संडे। संडे हम लोग का ट्रेन था, उसके बारे में बाद में बताऊंगी। तो उसके पहले आप सुन लीजिए, जो मैंने दिखाया था video में वाइट वाइट कलर का जो ढीप बना था, वो ढीप है। तो नमक का जो उधर बनते हैं नमक, तो ऐसे मैंने सुना, तो उसका डिटेल्स मैं ठीक ठाक से नहीं बता पाऊंगी। तो ये नेक्स्ट दिन मॉर्निंग है, मैं रूम दिखा देती हूँ कैसा रहता है। अंदर अंदर एकदम एसी वाला जो रूम है वो ठीक ठाक रहता है, अच्छा ही रहता है, ठंडा रहता है। और ये जो बड़ा बड़ा ऊपर से सीढ़ी से चढ़ के, इसका प्राइस ज़्यादा है, इसका प्राइस फोर थाउजेंड या फाइव थाउजेंड ऐसा कुछ है। तो इस तो हम लोग ने मॉर्निंग में उठने के बाद उधर ब्रेकफास्ट नहीं मिला था, इसलिए हम लोग चले गए ब्रेकफास्ट खाने के लिए। तो आप देख सकते हो साइड में कोई भी रेस्टोरेंट नहीं है। तो ये बीच का एक प्रॉब्लम है कि यही एक रिसोर्ट है जहाँ पर आपको रेस्टोरेंट के साथ आपको रहने के लिए रूम भी मिल जाता है। कोई कोई आता है ऐसे कि एक दिन के लिए साइड में जो रहते हैं, ओंगोल का जो सिटी में रहते हैं या साइड में रहते हैं, तो वो लोग आते हैं नहा के, उधर रूम है, रूम में थोड़ा पैसा देकर एक्सचेंज, ड्रेस एक्सचेंज करने के बाद वो लोग घर पहुंच जाते हैं। लेकिन जो बाहर से थोड़ा आते हैं तो उसको तो रहना ही पड़ता है। ये रेस्टोरेंट से खाना खाए थे, रेस्टोरेंट नहीं, एक छोटा सा शॉप था जहाँ पर कुछ लोग ऐसे डोसा बना रहे थे। ओनली डोसा ही अवेलेबल है, दूसरा कुछ चीज़ अवेलेबल नहीं है। तो अंडा डोसा था और नॉर्मल डोसा था, तो हम लोग ने अंडा डोसा खाए तो अच्छा। उसके पास में ये मंदिर था, उसके पास में एक और एक मस्जिद था उसके पास में। तो क्या ऐसा ऐसा रोड था कि खाने के लिए आपको कुछ भी नहीं मिलेगा साइड में। ओनली आप ये रिसोर्ट में रेस्टोरेंट मिल जाता है, रिसोर्ट में आप रहते हो, उधर से आप लंच डिनर मिल जाता है। चाय भी बहुत है। रेस्टोरेंट का जो खाना था बहुत मुझे अच्छा लगा, बहुत अच्छा लगा, मतलब क्या बोलूँ। तो हम लोग का फर्स्ट एक्सपीरियंस था वंदे भारत। तो वंदे भारत हम लोग चढ़ने के लिए तैयार हो गए। ये वंदे भारत ओंगोल से फिर से इस निकलते हैं सिक्स ओ क्लॉक और सिकंदराबाद पहुंचते हैं रात साढ़े ग्यारह बजे। तो जर्नी जो है वो बहुत सुंदर था, बहुत एंजॉय किया हम लोग ने, एकदम सिंपल जर्नी था।
मेरे ब्लॉग देखते रहिए, like कीजिए, subscribe कीजिए एंड शेयर भी कीजिए और comment करके बताइए कि मेरा ब्लॉग कैसा लगा। Bye bye, take.